Hello everyone, welcome back to Facts for You दोस्तों, हिंदु धर्म के अनुसार माउंट केलास को भगवान सिव का घर माना चाता है और आज की इस अपिसोड में हम जानने वाले हैं इसी माउंटेन के बारे में कुछ अमेजिंग फेक्ट्स Fact No.1 केलास पर समय जल्दी बीतता है वहाँ पर चड़ाई करने वाले परवतारहियों का कहना है के केलास पर समय जल्दी बीतता है जब सैंटिस ने इस बात की रिसर्च की तो पाया के वहाँ पर अनिय जगह के मुकाबले उनके नाखुन और बाल जल्दी बढ़ रहे हैं और उन्होंने भी ये बात मानी के केलास परवत पर समय तेजी से बितता है फैक्ट No.2 माउंट केलास पर आज तक कोई भी जड़ाई नहीं कर पाया माउंट केलास दुनिया के सबसे उच्य परवत माउंट एवरेस्ट से 7,250 फिट छोटा है फिर भी माउंट केलास पर आज तक कोई चड़ाई नहीं कर पाया जबके माउंट एवरेस्ट पर 4,000 से अधिक लोग चड़ाई कर चुके है परवतारहियों का कहना है कि जब वह माउंट केलास पर चड़ाई सरू करते है तो अचानक उनका मन परिवर्तन हो जाता है और उन्हें लगता है कि चड़ाई सरू ही नहीं करनी और वहाँ चड़ाई सरू नहीं कर पाते जो लोग चड़ाई सरू कर लेते हैं उनका कहना है कि जब वह चड़ाई सरू करते हैं तो अचानक से कोई कुद्रती आफ़ता चाती है और इसके कारण वह चड़ाई नहीं कर पाते या फिर उन्हें लगता है कि वह बिमार हो गए और इसी के कारण वह चड़ाई बीच में ही रोक देते हैं इसी कारण 2001 में माउंट केलास पर चड़ाई बेन हो गई है चिन सरकार ने 2001 में माउंट केलास पर चड़ाई बेन कर दी है कुछ लोगों का मानना है कि माउंट केलास के आसपास कुछ अलोकी सकतिया है जिसके कारण इस पर कोई भी चड़ाई नहीं कर पाते पर ग्यार्मी सताब्वी में बुद्धिस्ट धर्म गुरु मेला रेपा ने केलास परवत पर चड़ाई की थी और उन्होंने कहा था के केलास पर चड़ाई करने की कोशिस कोई भी ना करे साइंटिस्टोंने भी ये बाद रिषेच के दोरानमानी है कि माउट केलास पर कमपास काम नहीं करते कुछ धार्मिक मानियता हो के अनुसार के इलास परवत पृत्वी का केंद्र है यहाँ पर चारो दिशा आके मिलती है और इसलिए यहाँ पर होकायंत्र या कमपास काम नहीं करते है फैक्ट नंबर फोर यहाँ चार चार धर्मों का पवित्रतार मिक स्थल है दोस्तो यह बात तो आप सबको पता ही होगी कि हिंदु धर्म के अनुसार भगवान संकर अपने परिवार समेथ माउंट के इलास पर रहते है परन्तु जेन धर्म के अनुसार यहाँ पर उनके प्रथम तिर्थ का रिजब देव ने मुक्स की प्राप्ति की थी और इसलिए यहाँ उनका भी पवित्रस्थल है बोधिक ग्रंथों के अनुसार माउंट के इलास को मेरु परवत के नाम से जाना चाता है और यहाँ उनके आराथियर डेम चोग का घर भी माना चाता है बेद में रहने वाले बोन समुदायोई के लोगों के अनुसार यहाँ दुनिया का आध्यात्मिक कैंद्र है और इसलिए उनका भी यहाँ पवित्रस्थल है Fact No.5 मानसरवर जिल के पास सुनाई देटी डमरू और ओम की आवाज दोस्तो केलस परवत की चोटियों के बीच स्थित मानसरवर जिल दुनिया की सुत पानी की सबसे उचाई पर स्थित जिल है और उसी के पास स्थित राक्सस तल जील दुनिया की सबसे उचाई पर स्थित खारे पानी की जील है यहां दोनों जील एक दूसरे के इतने पास होकर भी एक दूसरे से बिलकुल विप्रीत है यहाँ पर प्रकास तरंग और ध्वनी तरंग का इतना अदबुद मिस्रन होता है कि वहाँ पर ओम की आवाज सुनाई देती है और जब मानसरवर जिल का पानी पिगल कर बहने लगता है तो उसमें से मानो डमरू की आवाज आती है और यहीं चीज़ी से और भी अदबुद बनाती है अगर आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए और कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताए साथी शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब करना ना भूले मेरे चैनल को तक ही आपको और भी अमेजिंग वीडियो मिलती रहे